गरीब माँ की दो फौजी बेटियाँ। राजबाला का सर आज गर्व से ऊँचा था। उसकी दोनों बेटियाँ, पूजा और पूनम, बीएसएफ में जवान बन गई थी। आज सारा गाँव राजबाला के छोटे से घर में बधाइयाँ देने आ रहा था। बहुत बहुत मुबारक हो राजबाला, तेरे तो दिन ही संवर गए। तेरी तो दोनों ही बेटियाँ फौज में चली गई।
ये तो बहुत अच्छी बात है भाभी जी। बिन पिता की बेटियाँ देश का गौरव बन गई हैं।
राजबाला सबसे बधाइयाँ ले रही थी और मन ही मन सोच रही थी कि ये वही लोग बधाइयाँ देने आ रहे हैं जिन्होंने कभी मुझे और मेरी बेटियों को उनके पिता के गुजर जाने के बाद क्या क्या नहीं सुनाया था। औरत होने के जितने ताने उस समय पर उसने झेले थे, उसकी दोनों बेटियों ने कामयाब होकर लोगों की जबान पर आए हुए शब्दों को ही बदल डाला। सबके चले जाने के बाद राजबाला अपनी बेटियों की नज़र उतारती है। पूनम और पूजा का सिलेक्शन बीएसएफ में हो चुका था और वो ट्रेनिंग के लिए घर आई हुई थी। इसके बाद उन दोनों को अपनी पोस्टिंग पर जाना था। मेरी प्यारी बेटियों, मेरा सर गर्व से ऊँचा कर दिया तुम लोगों ने। जीती रहो, खुश रहो, जीवन में बहुत कामयाबी देखो। चलो, अब तुम दोनों मुँह हाथ धो लो, मैं तुम लोगों के लिए हलवा पूड़ी बनाती हूँ। माँ, कचौड़ी बनाना, सच कहती हूँ, पूरी ट्रेनिंग में बस जो सबसे ज़्यादा याद आया वो था तेरा प्यार और तेरे हाथ की कचौड़ी। हाँ माँ, कचौड़ी बना। ठीक है ठीक है, मैं तुम दोनों के लिए ही कचौड़ी बना देती हूँ। माँ बेटी खाना खाने के बाद वही ज़मीन पर चद्दर बिछाकर उस पर लेट जाती हैं। एक तरफ़ पूनम और दूसरी तरफ़ पूजा। वक्त भी कितनी जल्दी बीत जाता है ना, पूजा और पूनम। मेरे ख्याल से तुम तब नौवीं में थी जब तुम्हारे पिता गुजर गए थे। जब तुम दोनों ने जन्म लिया, तब भी मुझे कितने ताने सुनने को मिले थे कि लड़कियाँ जन्मी हैं और वह भी जुड़वा। <laughs> तेरी दादी के ताने तो मैं दिन रात ही सुनती थी। और फिर जिस दिन तुम्हारे पिताजी गुजरे थे, यही वो लोग थे जिन्होंने कहा था कि मनहूस औरत है और दो दो लड़कियों को जन्म दिया है। राजबाला अपनी बेटियों से अपने दिनों के बारे में बातें कर रही थी, जब उन्होंने बहुत बुरा वक्त देखा था। जवान होती बेटियों को लोगों की नज़र से बचाने के लिए राजबाला हर समय उन्हें अपने साथ रखती थी। अपनी बेटियों के साथ खेतों पे काम करती थी, उन्हें इस तरह संभाल कर लाती और ले जाती थी जैसे कि वह कोई कीमती चीज़ हो। कभी कभी तो पूनम और पूजा भी अपनी माँ की इतनी देखभाल से चिढ़ जाती थी। एक दिन की बात थी।
मुझे नहीं जाना माँ, तेरे साथ कहीं भी। तू तो हर वक्त हाथ पकड़कर ऐसे चलती है जैसे कि मैं कहीं भाग जाऊँगी। कितनी शर्म आती है, इतने बड़े हो गए हम लोग और हमारा हाथ पकड़कर चलती है। हाँ माँ, अगर मुझे बाहर ले जाने में इतना ही डर लगता है तो मत लेकर जा, हम लोग घर पे ही रह लेंगे। <laughs> मेरी बेटियों, मैं तुम्हें इसलिए हाथ पकड़कर नहीं ले जाती कि तुम कहीं भाग जाओगी। बस मैं चाहती हूँ कि लोग ये बात अच्छे से समझ ले कि इनके सर पर बाप का नहीं, माँ का साया तो है ही। तुम्हारे बारे में कुछ सोचने और कहने से पहले वो दस बार इस बात को सोच ले कि इसके साथ इसकी माँ है। तुम अभी शायद मेरी इस बात को नहीं समझ पाओगी, लेकिन एक समय आएगा जब तुम्हें मेरी बात समझ आ जाएगी। उस दिन पहली बार राजबाला अपनी दोनों बेटियों को अकेले घर पर छोड़कर बाज़ार तक गई थी। उस दिन उसने पहली बार बड़ी जल्दी जल्दी सारा सामान खरीदा और उसे घर जाने की जल्दी थी, क्योंकि उसकी दोनों बेटियाँ घर पर अकेली थी। ये समाज की सच्चाई है। बाप का सर पर साया न होने से लोगों की नज़र ही बदल जाती है और जहाँ तीन तीन औरतें अकेली रहती हों, उधर तो कुछ लोग अपना अधिकार ही समझ लेते हैं। बस इसी रूढ़िवादी सोच की वजह से राजबाला हर समय अपनी बेटियों के साथ रहती थी। अगले दिन, माँ, हमारा बारहवीं का रिज़ल्ट आ गया है, तू हमारे साथ स्कूल चलना। हाँ माँ, चलना हमारे साथ चल। कल की बातों से राजबाला बहुत ही खफा थी, इसीलिए वो दोनों बेटियों से बात भी नहीं कर रही थी, जबकि उसे पता था कि आज उनका बारहवीं का रिज़ल्ट आया है। नहीं, तुम दोनों को लगता है कि मैं तुम लोगों का हाथ पकड़कर चलती हूँ, इसीलिए तुम दोनों खुद जाकर अपना रिज़ल्ट देख लो। दोनों बहनें किसी तरह मनाकर राजबाला को स्कूल तक लेकर जाती हैं और वहाँ पर जाकर पता चलता है कि दोनों बहनें अच्छे नंबरों से पास हुई हैं। राजबाला अपनी दोनों बेटियों को गले लगा लेती है और फिर बाज़ार से उनके पास होने के लिए मिठाई खरीदती है। वो अपनी बेटियों से बात करते हुए घर की तरफ़ आ रही थी कि तभी पीछे से एक बाइक सवार आकर राजबाला को टक्कर मार देता है, जिससे वो सड़क पर ही गिर जाती है। ये देखकर दोनों बहनों को इतना गुस्सा आ जाता है कि वो अपनी माँ को उठाकर और उस लड़के को धून देती है। फिर उस लड़के को उन दोनों के हाथों से बचाने के लिए कई लोग वहाँ पर आ जाते हैं।
हाय हाय राम, अरे टक्कर ही तो लगी थी। तुम दोनों तो इतनी जान लेने पर आ गई।
गलती लड़के की है। जब इतनी सड़क खाली पड़ी थी तो क्यों उसने आकर यहाँ पर टक्कर मारी? सही किया लड़कियों, ऐसे लड़कों को ऐसी तरह सबक सिखाना चाहिए।
इन दोनों को तो फौज में होना चाहिए, एक ही घूसे में दुश्मन को धूल चटा देंगी। पूनम और पूजा वहाँ से अपनी माँ को लेकर घर आ जाती हैं, किंतु दोनों के कानों में सिर्फ़ उस औरत के ही शब्द गूंज रहे थे। इन दोनों को तो फौज में होना चाहिए था। अपनी माँ को चारपाई पर लेटाकर वो दोनों आपस में बातें करने लगती हैं। उस औरत की बात सुनी थी? तुझे पता है फौज में कैसे जाते हैं? <laughs> मैं भी तेरी तरह पूरा दिन माँ के साथ ही रहती हूँ और तेरे साथ भी। भला मुझे कैसे पता होगा कि फौज में कैसे जाते हैं? और हमारे पूरे गाँव में तो बस एक ही फौजी है और वो भी रिटायर है। याद है ना वो किशोर ताऊ? चार गली छोड़कर है उनका घर। अगर माँ को पता चल गया ना कि गली से बाहर निकले हैं तो वहीं से कूटते हुए घर लाएगी। फिर दोनों बहनें चुपके से देखती हैं कि राजबाला सोई है या नहीं, और जैसे ही उन्हें पता चलता है कि राजबाला गहरी नींद में है तो दोनों बहनें चुपके से घर से निकलकर किशोर ताऊ के पास पहुँच जाती हैं। ताऊ ने 1971 के युद्ध में हिस्सा लिया हुआ था। सब लोग उनको बहुत ही सम्मान की दृष्टि से देखते थे।
मैंने तुम दोनों छोरियों को पहचाना नहीं। किसकी बेटियाँ हो?
पूजा और पूनम है, राजबाला की बेटियाँ।
अच्छा अच्छा। आओ आओ बच्चों, क्या बात हो गई? घर पर तो सब ठीक है ना?
फिर वो दोनों बहनें ताऊ से पूछती हैं कि फौज में जाने के लिए क्या करना होगा। पहले तो किशोर ताऊ उन दोनों को मना कर देते हैं, लेकिन जब दोनों लड़कियों की जिद देखते हैं तो वह उन्हें फौज में जाने का पूरा तरीका बता देते हैं। ताऊ जी, हम लोग आपके पास आए थे और हम लोगों ने आपसे ये सब पूछा, बस ये बात हम तीनों तक ही रहनी चाहिए, माँ को भी नहीं पता चलना चाहिए। अगर भगवान ने चाहा हम दोनों फौज में चली गई तो लोगों को खुद ही पता चल जाएगा। वो ताऊ से पक्का वादा लेकर चली आती हैं। थोड़ी देर में राजबाला की भी आँख खुलती है तो वो देखती है कि दोनों बेटियाँ आराम से सो रही हैं। और उसके बाद जब पूजा और पूनम अपनी माँ के साथ बाजार जाती हैं तो सबसे पहले अखबार खरीदती हैं और वहाँ पे रोजगार समाचार पत्र देखती हैं। और जिसका उन दोनों को बेसब्री से इंतजार था, आखिर वो दिन आ ही गया। फौज में भर्ती निकली थी। अब जो सबसे बड़ी समस्या उनके सामने थी वो थी राजबाला। माँ को कैसे समझाएँगे कि दोनों फौज में जाना चाहती हैं।
माँ, आज शाम को मेरे साथ बाज़ार जाना। घर में तो सारा सामान है, तुझे कुछ चाहिए क्या? माँ अगर तू नाराज़ ना हो तो मैं तुझे कुछ कहना चाहती हूँ। क्या बात है जो तुम दोनों ऐसे डर डर के बोल रही हो। जो भी बोलना है साफ़ साफ़ कहो। फिर दोनों बहनें बताती हैं कि उन दोनों को फौज में जाना है, जिसके लिए उन्हें एक फॉर्म भरना है और पढ़ने के लिए कुछ किताबें चाहिए। अच्छा तो तुम दोनों को फौज में जाना है और ये कैसे सोच लिया कि मैं तुम दोनों को फौज में जाने दूँगी? अरे, कोई ढंग का काम करोगी ज़िंदगी में या नहीं करोगी? लंगड़ी लूली होकर आ गई तो सारी ज़िंदगी इसी घर में बैठी रह जाओगी। घर के कामों पर ध्यान दो, सिलाई कढ़ाई सीखो, एक दो साल बाद तो मैं तुम्हारा ब्याह कर ही दूँगी। माँ, समझने की कोशिश क्यों नहीं करती? क्या तू चाहती है कि हम सारी ज़िंदगी इसी तरह डर डर के जिए, या तुझे अपनी बेटियों पर और लोगों की तरफ़ भरोसा ही नहीं है? बेटा, जमाना बहुत खराब है, जिसको पता चलेगा ना कि तुम दोनों फौज में हो तो तुमसे कोई भी शादी नहीं करेगा। नहीं करनी शादी, फौज में जाना है और सारी ज़िंदगी तेरा ख्याल रखना है। अब बोल, जाने देगी फौज में? जब तक राजबाला उनको हाँ नहीं बोल देती, तब तक दोनों बहनें उठते, बैठते, सोते, जागते राजबाला के पीछे पड़ गई और फिर दोनों बहनों ने फौज का एग्ज़ाम क्लियर करके अपना फिजिकल भी निकाल लिया। उसके बाद जब भी कोई डाकिया आता गाँव में तो दोनों बहनें बस दरवाजे पर खड़ी होकर अपने रिज़ल्ट का इंतज़ार करती। फिर एक दिन डाकिया आकर राजबाला के घर का दरवाज़ा बजाता है।
पूनम और पूजा का बीएसएफ के लिए नियुक्ति पत्र आया है।
भाई, तू क्या कह रहा है? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। अच्छे से हिंदी में समझा।
चाची, मिठाई खिला मिठाई। तेरी दोनों बेटियाँ फौज में जाने वाली हैं और बख्शिश लिए बिना जाऊँगा नहीं।
तभी पूनम और पूजा भी आ जाती हैं और अपना लेटर खोलकर देखती हैं और मारे खुशी के अपनी माँ के गले से लग जाती हैं। राजबाला अपनी साड़ी के पल्ले में बंधे हुए सौ के नोट को निकालकर डाकिया को खुशी खुशी दे देती है। तीनों की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। जैसी ये खबर किशोर ताऊ को मिलती है, वो भी आकर दोनों बेटियों को आशीर्वाद देता है और अपनी तरफ़ से दोनों लड़कियों को पचास पचास रुपए का इनाम भी देते हैं।
अरे नाम रोशन कर दिया तुम दोनों ने तो इस गाँव का। जाओ बेटियों, मेहनत और लगन के साथ आगे बढ़ो।
जिसको भी ये खबर मिल रही थी, वही आकर राजबाला को बधाइयाँ देने लगा और सब हैरान थे कि इन दोनों लड़कियों ने फौज में जाने का फैसला कैसे कर लिया। ट्रेनिंग पर जाने से पहले राजबाला ने अभी तक जो कुछ भी जोड़ा हुआ था, वो सब अपनी बेटियों के लिए सामान लाने और उन्हें भेजने में खर्च कर दिया। पूजा और पूनम अभी भी अपनी माँ के पास लेटी हुई थी और राजबाला को आज अपने दोनों फौजी बेटियों पर गर्व था।